ज्योतिष आचार्य जी, पितृपक्ष के दिनों में भूल कर भी कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए?
हर हर महादेव, जय बाबा वैद्यनाथ। पितृपक्ष में कुछ कुछ ऐसे भी होता है जाने अनजाने में गलती हो जाता है, लेकिन सावधानी बरतना अति आवश्यक होता है। विशेष करके जो पिंडदान करते हैं, घर के जो मुखिया होते हैं, जो बड़े होते हैं और जिनको अधिकार पिंडदान का मिल गया है, विशेष नियम वहाँ लागू होता है। ये नहीं है कि घर के सभी सदस्य, नियम तो पालन करना चाहिए सभी सदस्यों को, लेकिन खास कर मेन मुखिया जो होता है, घर में जो पिंडदान करने वाले होते हैं, उनका कुछ खास नियम होता है। वह सोच समझ करके पंद्रह दिन का समय जो व्यतीत करेंगे वह सोच समझ करके करेंगे। सबसे पहली बात है कि भोजन जो करेंगे वह सात्विक भोजन होना चाहिए, तामसिक भोजन नहीं हो-, होना चाहिए। लोग इसमें कंफ्यूजन करते हैं कि मांसाहारी यदि मांस नहीं खाएं, लेकिन मांस की बात नहीं है, लहसुन प्याज भी तामसिक भोजन है, इसलिए लहसुन प्याज का वर्जित करें। और क्या है, सबसे बड़ी बात है कि पितृपक्ष में जो पितर होते हैं वो पक्षी के रूप में विचरण करते हैं, जैसे कि कौआ। तो पितृपक्ष के पंद्रह दिन में यदि कौआ आपको मिल जाता हो, यदि घर में आ जाता हो, तो कौआ को रोटी अवश्य खिलाएं। ऐसा नहीं कि बिना खाए वह घर से चला जाए। कभी भी अपने घर से कौए को बिना खिलाए वापस न भेजें, उड़ने न दें, ये भूल कभी नहीं करें। कुत्ते को न मारें, पक्षी को न सताएं, कुत्ते को भी रोटी अवश्य खिलाएं। इसके बाद तिल का लड्डू न खाएं। तिल का लड्डू खाना एकदम वर्जित है। अब शाकाहारी में कहेंगे कि हम खीरा खा रहे हैं, तो पितृपक्ष में खीरा खाना भी, चना भी खाना वर्जित है। और सरसों का साग ये तो भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। और घर में मांगलिक कार्य न करें। मांगलिक कार्य जितने भी प्रकार के होते हैं पितृपक्ष में नहीं होते हैं, क्योंकि पंद्रह दिन का जो पितृपक्ष है उसमें पितरों की पूजा होती है और मांगलिक कार्य में पितरों से कोई लेना देना नहीं है।